एक ऐसा पर्वत जिस पे चढ़ पाना नामुमकिन है, एक ऐसा पर्वत जिस पे साक्षात भगवान शिव विराजते हैं, एक ऐसा पर्वत जिसे स्वर्ग का द्वार भी कहा जाता है। यहाँ बात हो रही है कैलाश पर्वत की। 6638 मीटर ऊंची ये पर्वत तिब्बत में पाई जाती है। कैलाश पर्वत ट्रांस हिमालय का पार्ट है, यानी कि इसका उपस्थिति हिमालय से भी पहले का है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि दुनिया की सबसे ऊंची माउंटेन पीक माउंट एवरेस्ट, जो कि 8,849 मीटर ऊंची है, उसे कई बार चढ़ा गया है, पर कैलाश जो कि सिर्फ 6,638 मीटर ही ऊंची है, उसे आज तक चढ़ा नहीं जा सका है। कई रशियन क्लाइंबर्स ने 19वीं और 20वीं सदी में कैलाश पर्वत को चढ़ने की कोशिश की, पर वो मिस्टीरियसली डिसअपियर हो गए। कोई नहीं जानता कि उनके साथ क्या हुआ है। पर एक व्यक्ति है जिसने कैलाश पर्वत की पूरी चोटी की चढ़ाई की है। एक तिब्बतियन लोर के अकॉर्डिंग मिलारेपा, जो कि एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे, उन्होंने कैलाश पर्वत को पूरा चढ़ा है और जब वो वापस आए तो उन्होंने लोगों को आगाह किया कैलाश पर चढ़ने से, ये रीजन देते हुए कि भगवान कैलाश की चोटी पर आराम कर रहे हैं और वहां पर जाना भगवान की आराम में डिस्टर्बेंस करना होगा। क्यों मिलारेपा को छोड़कर कोई कैलाश की चोटी की चढ़ाई नहीं कर पाया है? अगर साइंटिफिक रीजन की बात करें तो साइंटिफिकली ये क्वेश्चन अनआंसर्ड है, पर कुछ ऐसे रीजंस हैं जिसको साइंटिस्ट ने बताया है, जैसे कि कैलाश के स्लोप्स लगभग वर्टिकल है और इसके साथ इतनी ऊंचाई में होने के कारण कैलाश में विंड्स भी बहुत स्ट्रांग बहती है, जो कि इसे लगभग इम्पॉसिबल बना देती है क्लाइंब करने के लिए। कैलाश की ज्योग्राफिकल लोकेशन और नॉन क्लाइमेबल कैरेक्टरिस्टिक तो इसे अनोखा बनाती ही है, पर एक और चीज़ है जो कैलाश को अद्भुत बनाती है और वो है अलग-अलग धर्मों में इस पर्वत का इम्पोर्टेंस। कैलाश एक बहुत ही डिवाइन पोजीशन होल्ड करता है हिंदुइज्म, जैनिज्म, सिखिज्म, बुद्धिज्म और प्री बुद्धिस्ट बॉर्न रिलीजन में। हिंदुइज्म में माना जाता है कि कैलाश पर्वत में भगवान शिव विराजते हैं। कैलाश के दो तालाब मानसरोवर और राक्षस ताल का भी स्पिरिचुअल इंपॉर्टेंस है। मानसरोवर जो कि डीप स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस रखता है, वहीं राक्षस ताल का जन्म ravan के द्वारा भगवान शिव को प्रसन्न करने के रिचुअल के द्वारा हुई थी और इसी राक्षसी रिश्ते के कारण राक्षस ताल एक खारा पानी का तालाब है जिसमें कोई जीव जंतु नहीं रहता है। बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स में Mount kailash को माउंट मेरू के नाम से जाना गया है। बुद्धिस्ट बिलीव करते हैं कि Kailash centre of the world है और ये डेमचोक का घर है। डेमचोक बुद्धिज्म के एक पावरफुल गॉड है और तिब्बत, मंगोलिया और नेपाल जैसी जगह पे बहुत पॉपुलर है। जैनिज्म में भी कैलाश पर्वत को मेरू पर्वत कहा गया है। जैन स्क्रिप्चर्स के अकॉर्डिंग जैन्स के पहले तीर्थंकर ऋषभनाथ ने कैलाश में ही मोक्ष की प्राप्ति की थी।
बोन माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग Mount kailash में ही बोन कल्चर के फाउंडर को हेवन से धरती पर उतारा गया था, इसीलिए बोन रिलीजन के फॉलोअर्स कैलाश को मिस्टिकल मानते हैं। इन्हीं सब रिलीजन से जुड़े होने के कारण कैलाश की कई मिस्ट्रीज भी हैं। इन्हीं कुछ मिस्टीरियस इंसिडेंट पे अब डिस्कस करते हैं। पहला मिस्टीरियस इंसिडेंट है साइबेरियन माउंटेनियर केस। कुछ साइबेरियन माउंटेनियर ने कैलाश पर चढ़ने की कोशिश की थी। एक सर्टेन प्लेस में पहुंचने के बाद उनकी एज अचानक से फ्यू डेकेड्स बढ़ गई और एक साल के बाद सारे माउंटेनियर्स बूढ़े होकर मर गए। कहा जाता है कि कैलाश पर्वत में एज को एक्सेलरेट करने वाली हवा बहती है। Attempt by colonel RC Wilson. RC Wilson अपने सहयोगियों के साथ कैलाश पर्वत को चढ़ने की कोशिश कई दफा किए, पर अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स हमेशा ही उनके चढ़ाई में बाधा बनती रही, जिसके कारण उनको अपने कैलाश पर क्लाइंबिंग का सपना छोड़ना पड़ा। नीचे आकर उन्होंने खुद कहा कि जैसे ही मुझे आसान रास्ता मिलता चढ़ाई करने के लिए, वैसे ही बहुत तेज बर्फबारी होती और वो रास्ता बंद हो जाता। रेनहोल्ड मैसनर डिनायल, इटली के फेमस माउंटेनियर जिन्होंने सोलो माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, जिन्होंने अकेले गोबी डेजर्ट को क्रॉस किया था, जिन्होंने लगभग 14 टॉलेस्ट पीक जो कि 8000 मीटर से भी ऊंची थी उनको चढ़ाई की थी। जब उनको ऑफर हुआ कैलाश पर्वत पर चढ़ने का तो उन्होंने साफ मना कर दिया। भले ही साइंटिफिक रीजन हो या रिलीजियस रीजन हो, पर अभी तक किसी ने कैलाश को क्लाइंब नहीं किया है। मिलारेपा ही एक लौते इंसान थे जिन्होंने कैलाश की चढ़ाई की है। वैसे भी अगर आप कैलाश की क्लाइंबिंग करना चाहते भी हैं तो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कैलाश पर क्लाइंब करना प्रोहिबिटेड है और चाइना ने कैलाश पर क्लाइंबिंग एक्टिविटीज बैन कर रखी है। इस वीडियो में आपने जाना कैलाश की जियोग्राफिकल लोकेशन के बारे में, कैलाश की रिलीजियस इंपॉर्टेंस के बारे में और कैलाश पर ना चढ़ पाने के पीछे रिलीजियस और साइंटिफिक रीजन के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी मिस्टीरियस वीडियो में, तब तक के लिए बाय।